हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम फिर से बात करने वाले तीन त्रिनिदाद टी ट्वेंटी ट्वेंटी की जो मैच है MEC VS AZS के बीच की तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स हमको देखनी है, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जीत सकते हैं। तो सीधे टीमें बताने वाला हूँ दोस्तों, तो ज़्यादा कुछ देर नहीं करता हूँ। सबसे पहले तो मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो आप क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को आप ले सकते हैं, किसको नहीं लेना है और कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किससे बना सकते हैं, ये सब बातें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। और साथ ही साथ जाके देख सकते हैं मेरे पिछले वीडियोज काफ़ी अच्छे प्रेडिक्शन जा रहे हैं दोस्तों, हम ग्रैंड लीग जीतते जीतते रह जा रहे हैं थोड़ा सा के लिए, तो ज़रूर मेरे वीडियोज़ को देखते रहे और सपोर्ट करते रहे। चले my team पर क्लिक करते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले तो मैं इस टीम में यहाँ पे आपको ज़रूर बता दूंगा कि इन तीन टीमों की पहली मैचेस है, तो यहाँ पे ज़्यादा मतलब जानकारी नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने ऑनलाइन रिसर्च करके ये टीमें बनाई है, तो काफ़ी बेहतर है, हो सकता है ज़्यादा चेंजेस भी हो सके। सबसे पहले कीपिंग के सेक्शन पे आ चुके हैं, तो सभी का मतलब सभी को देख सकते हैं, काफ़ी लोगों ने पसंद किया है, लेकिन सबसे ज़्यादा एस फेलिक्स को इस टीम में पसंद किया है, तो मैं इनको ही पहले टीम में लूँगा। बैटिंग की बात करें तो एम बेलकॉन को ले रहा हूँ, उसके बाद के फेलिक्स को ले रहा हूँ और आई क्रैक को ले रहा हूँ। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे और टॉप के बैट्समैन को मैंने अभी इस टीम में ले लिया है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो मैं चार ऑलराउंडर्स के साथ जा रहा हूँ, के टीनो टिंटो, के चार्ल्स और जी गदाधर और एस लल्लू। जी हाँ दोस्तों, इन चारों को मैं इस टीम में ले रहा हूँ ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग हो सके या ग्रैंड लीग जीत सके या अच्छी खासी अर्निंग हो सकते हैं। यह चारों के चारों बेस्ट ऑलराउंडर्स है दोस्तों, जो आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छी खासी अर्निंग करा के दे सकते हैं। तो इसीलिए पहली टीम तो काफ़ी बढ़िया रहने वाली है दोस्तों। अगर बात करें तो तीसरी भी टीम काफ़ी खतरनाक रहेगी, लेकिन सेकंड भी काफ़ी मतलब ख़राब टीम नहीं रहेगी। अब चलते हैं गेंदबाजी पर, तो गेंदबाजी में मैं एफ फोर रोज के साथ जा रहा हूँ, सी गोरिंग को ले रहा हूँ और तीसरे जो है गेंदबाज ए मोहम्मद के साथ जा रहा हूँ। तीनों अच्छे खासे गेंदबाज है दोस्तों, इन तीनों को अपनी टीम में लेंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, तो ज़रूर आप इसी तरह से कीजिएगा। कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे ऑफकोर्स आपको पता ही है कि मैं पहली टीम में कोई रिस्क नहीं लेता हूँ, तो पहली टीम में मैं सबसे पहले सबसे ज़्यादा लोगों ने जी गदाधर को कप्तान बनाया है और वाइस कैप्टन आई क्रेक को बनाया है सबसे ज़्यादा लोगों ने, तो मैं उन्हीं के साथ जा रहा हूँ एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं।
सबसे पहले तो बात करते हैं कीपिंग की, तो एस फेलिक्स को मैं इस टीम में ले रहा हूँ। अगर बैटिंग की बात करें तो एम बाल्कन को ले रहा हूँ, आई क्रेक को ले रहा हूँ, के फेलिक्स को ले रहा हूँ। इस तरह से तीन अच्छे खासे बैट्समैन को मैंने इस टीम में लिया है। लेकिन ऑलराउंडर में मेरे पास सबसे ज़्यादा ऑप्शन है यहाँ पे इस बार। अ, सबसे पहले मैं चार ऑलराउंडर ले चुका हूँ और चार ऑलराउंडर कुछ इस तरह से रहेंगे, के टिन्नो टिंटो, के चार्ल्स, जी गदाधर और एस लल्लू। तो इस तरह से चार अच्छे खासे ऑलराउंडर है और आपको अच्छे खासे अर्निंग करा के दे सकते हैं। तीन गेंदबाज कुछ इस तरह से रहेंगे, एफरोज, सी गोरिंग और ए मोहम्मद। तो कुल मिला के टीम काफ़ी बेहतर बनी है और मुझे लगता है इस टीम को आपको ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना चाहिए। हाँ, ऐसा नहीं कहूँगा कि स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं कर सकते, ये टीम आप स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों के लिए बेस्ट टीम है दोस्तों। हाँ, अगर आप ज़्यादा अर्निंग करना चाहे तो ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, आप स्मॉल अर्निंग करके खुश होना चाहे तो स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। ऐसा कुछ भी नहीं कि ये टीम किसी मतलब दोनों लीगों के लिए नहीं, एक लीग के लिए ही है, ऐसा कुछ नहीं है, दोनों लीगों के लिए बेस्ट टीम है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो जैसे कि आपको पहले ही बचा बता चुका हूँ कि सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद दी है जी गदाधर को कप्तान और आई क्रेक को वाइस कैप्टन। तो मैं इसी तरह से बनाऊंगा ताकि ये दोनों अगर सच में सक्सेस हो जाते हैं और हम इनको कप्तान और वाइस कैप्टन नहीं बनाते तो हमें काफ़ी नुकसान हो सकता है। यही नुकसान टालने के लिए मैं इन दोनों को कप्तान और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, आई क्रेक को कप्तान और जी गदाधर को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अभी फ़िलहाल मैं इसी तरह से रखिएगा, अगली टीम में मैं ज़रूर आपको कुछ ना कुछ चेंजेस करके दिखा दूंगा। काफ़ी अच्छी टीम है, फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। दूसरे टीम में आपको शुरुआत से ही मैंने चेंजेस शुरू कर दिए। यहाँ पे मैंने कीपिंग में क्यू मोहम्मद को लिया है, इसके अलावा किसी और कीपर के साथ मैं नहीं जाऊँगा। अगर बात करें बैटिंग की तो चार बल्लेबाजों के साथ जाऊँगा, एम बाल्कन, के फेलिक्स और आई क्रेग और चौथे जो बैट्समैन है दोस्तों पी फ्रांसिस को, इस फ्रांसिस को ले रहा हूँ। तो इस तरह से चार अच्छे खासे बैट्समैन है दोस्तों, ज़रूर आप इन चारों के साथ जाएंगे तो फ़ायदेमंद रहेंगे। इससे ऑफकोर्स मेरे पास ऑलराउंडर्स में एक ऑप्शन कम होने वाला है, लेकिन दोस्तों बैट्समैन भी अच्छे खासे रहेंगे और चारों बैट्समैन भी अगर सक्सेस होते हैं तो हमें ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छे खासे अर्निंग तो पक्का कर सकते हैं। उसके बाद ऑलराउंडर में के टिंटो को मैं इस टीम में लूँगा, के चार्ल्स को भी लूँगा, एस लल्लू को भी लूँगा। तो इस तरह से जी गदाधर को मैंने इस टीम में ड्रॉप किया है, थोड़ा रिस्की है लेकिन फ़ायदेमंद भी हो सकता है अगर हम देखें तो। हमारे इन तीनों मतलब ये तीन अगर ज़्यादा सक्सेस होते हैं तो ज़्यादा फ़ायदा भी हो सकता है। अगर बात करें गेंदबाजी की तो गेंदबाजी में एफरोज को तो रखा है मैंने, लेकिन यहाँ पे मैंने सी गोरिंग और को नहीं लिया है, टी सिंह को लिया है यहाँ पर देख सकते हैं, और ए मोहम्मद को भी इस टीम में लिया है। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे गेंदबाज मैंने इस टीम में भी लिए हैं जो कि आपको फ़ायदा करा के दे सकते हैं। अब मैं फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करूंगा और देखूँ दिखाऊंगा कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कप्तान जैसे कि आप देख पा रहे आई क्रेग को बनाया और वाइस कैप्टन के फेलिक्स को बनाया। तो इस तरह से दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप इन दोनों को कप्तान और वाइस कैप्टन चूज़ कर सकते हैं। फिर से टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले देख सकते हैं मैंने कीपिंग से ही शुरुआत की है और चेंजेस करने की क्यू मोहम्मद को ले लिया है, पिछले टीम में इनको नहीं ले पाया था। बैटिंग की बात करें तो पिछले टाइम टीम में मैं चार ऑलराउंडर के साथ गया था, इस टीम में चार बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ। M Balkan, A I Craig, P Francis फ्रांसकोसिक्स, के फेलिक्स। तो इस तरह से चार अच्छे खासे बैट्समैन हैं जो कि अच्छी खासी बैटिंग करते हैं और कर सकते हैं, तो इसीलिए इन चारों को भी एक टीम में लेंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। अगर बात करें ऑलराउंडर की तो के टिंटो को ले रहा हूँ, के चार्ल्स को ले रहा हूँ, एस लल्लू को ले रहा हूँ। यहाँ पे एक बैट्समैन ऑलरेडी हमने एक्स्ट्रा लिया है, तो यहाँ पे एक बैट्समैन की जगह पे एक ऑलराउंडर हमें कम करना ही होगा, कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। अगर गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे हम गेंदबाज तीन लेने ही पड़ते हैं, कंपल्सन है। तो यहाँ पे एफरोज को तो लिया है, लेकिन टी सिंह को पिछले टीम में नहीं ले पाया था, इस टीम में ज़रूर लूँगा। ए मोहम्मद को ले रहा हूँ दोस्तों, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। तो कुल मिला के हमारी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है और काफ़ी अच्छे चेंजेस भी मैंने किए। जो प्लेयर मैंने पिछली टीम में लिए थे वो तो अच्छे थे ही, लेकिन उनके जगह पे जिनको लिया है इस बार वो भी काफ़ी अच्छे हैं, उन पर भी आप ज़रूर भरोसा कीजिएगा। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो इस बार दोनों कप्तान और वाइस कैप्टन बैट्समैन को बनाया मैंने, क्योंकि दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप इन दोनों पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। आई क्रेग को कप्तान बना रहा हूँ, के फेलिक्स को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। सबसे बड़ी बात तो ये है कि दोनों के दोनों बेस्ट बैट्समैन हैं और बैटिंग और बॉलिंग, माफ़ कीजिएगा, बैटिंग में काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट से बैटिंग कर सकते हैं, तो ये और एक्स्ट्रा पॉइंट देते हैं अगर चौके छक्के ज़्यादा लगाते हैं। तो इसलिए मैंने इन दोनों को कप्तान और वाइस कैप्टन बनाया। अगर आप उल्टा भी करना चाहे के फेलिक्स को कैप्टन और आई क्रेग को वाइस कैप्टन तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, और अगर आप चेंज करना चाहे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है तो चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से रखेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि काफ़ी कम लोगों का इन पर भरोसा गया है एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन। अगर ये अच्छा खेलते तो हमें काफ़ी फ़ायदा होने वाला है, इसीलिए मैंने इस तरह से इन दोनों को कप्तान और वाइस कैप्टन चूज़ किया है। चलिए दोस्तों, इस टीम को भी मैं ज़रूर कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पहले एक टीम ग्रैंड लीग लगा दीजिएगा, उसके बाद चाहे जितने स्मॉल लीग लगाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ग्रैंड लीग ज़रूर लगाइएगा। इस टीम को भी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। तीसरी टीम थोड़ी हटके बना रहा हूँ दोस्तों। एस फेलिक्स को मैंने वापस लिया है, लेकिन आर महेश को इस टीम में ले रहा हूँ एज अ विकेट कीपर। दो विकेट कीपर्स के साथ जाऊँगा मैं अभी। अब चलते बैटिंग पर, तो फिर से चार बैट्समैन को मैं ले रहा हूँ, M Balkan, K Felix, I Craig और ए मोहम्मद। तो इस तरह से चार बैट्समैन को मैं इस टीम में ले रहा हूँ जो कि काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं या फिर आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा के दे सकते हैं। ऑलराउंडर की बात करें तो ऑफकोर्स मैं दो ऑल कीपर ले चुका हूँ, चार बल्लेबाज ले चुका हूँ, तो मेरे पास दो ही ऑप्शन बचते हैं एज अ ऑलराउंडर। तो के टिंटो को मैं इस टीम में ज़रूर रखूँगा और जी गदाधर को मैंने लास्ट टीम में ड्रॉप कर दिया था तो इनको मैं ज़रूर रखूँगा क्योंकि ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। इनको ड्रॉप करना थोड़ा रिस्की है हाँ, लेकिन सेकंड टीम में मैंने ड्रॉप किया है तो हो सकता है फ़ायदे भी हो सके। अब बात करते हैं गेंदबाजी की, तो गेंदबाजी में मैंने आ, सी गोरिंग को लिया है, एम खान को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, उनको ले लूँगा और टी सिंह को लूँगा। तो कुल मिला के यहाँ पे एफरोज को दोनों टीमों में मैंने पहले लिया था तो यहाँ पे उनको ड्रॉप कर सकते हैं, कोई रिस्क नहीं है दोस्तों, कोई नुकसान नहीं होगा। तो कुल मिला के हमारी दूसरी तीसरी भी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है। ऑफकोर्स आप इसे भी ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, आप इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा। चलिए कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे के टिंटो को मैंने इस टीम का कप्तान बनाया और एम बालकन को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों। चलिए टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो बात कर लेते कीपिंग में मैंने दो कीपर्स को इस बार लिया है, जैसे कि देख पा रहे हैं आप एस फेलिक्स को ले रहा हूँ और आर महेश को ले रहा हूँ। तो इस तरह से दो कीपर को मैं ले रहा हूँ। बैटिंग की बात करें तो एम बालकन को ले रहा हूँ, आई क्रेक को ले रहा हूँ, के फेलिक्स को ले रहा हूँ, ए मोहम्मद को ले रहा हूँ। इस तरह से चार अच्छे खासे बैट्समैन मैंने इस टीम में भी लिए, क्योंकि काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं चारों के चारों बैट्समैन, क्योंकि काफ़ी बढ़िया बैटिंग करते हैं, तो ज़रूर आप इन चारों के साथ जाएंगे तो फ़ायदेमंद रह सकते हैं। अगर ऑलराउंडर की बात करें तो के टिंटो है और जी गदाधर को पिछली टीम में ड्रॉप किया था, फर्स्ट टीम में ज़रूर लिया था और कप्तान या वाइस कैप्टन भी मेरे ख्याल से बनाया था, तो इस टीम में मैंने उनको वापस ले लिया है। दो ही ऑलराउंडर रहेंगे क्योंकि ऑलरेडी दो कीपर और चार बैट्समैन हम ले चुके हैं। अगर बात करें गेंदबाजी की तो सी गोरिंग है, एम खान को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, लेकिन इनको छोड़ना थोड़ा मतलब एक भी टीम में नहीं लेना है, थोड़ा उन पर नाइंसाफ़ी हो सकती है क्योंकि काफ़ी अच्छे बॉलर बॉलर है और ज़रूरत पड़ने पर बल्लेबाजी भी कर सकते हैं, तो इसीलिए उनको भी मैंने इस टीम में ले लिया है। टी सिंह की मैंने ऑफकोर्स फिर से रखा है। तो कुल मिला के ये टीम मुझे सबसे बेस्ट लग रही है क्योंकि देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑलराउंडर को मैंने कप्तान बनाया, के टिंटो को और वाइस कैप्टन एम बालकन को बनाया। दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों। एक अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकता है, तो एक अच्छी खासी बैटिंग कर सकता है और काफ़ी फ़ायदे में रहेंगे अगर ये दोनों सक्सेस होते हैं तो, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोगों ने दूसरे प्लेयर्स पर दाव लगाए एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, और काफ़ी ज़्यादा लोगों ने लगाया, जैसे कि पहली टीम में मैंने बताया है आपको, लेकिन इन दोनों पर काफ़ी कम लोगों का ध्यान गया है। तो अगर ये दोनों अगर सक्सेस हो जाते तो आपको आज ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता, इसीलिए मैंने इस तरह से थोड़ा हटके किया है। दोस्तों एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि इस टीम को आप सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा, थोड़ी रिस्की टीम है और ग्रैंड लीग के लिए रिस्की टीम होना काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है कभी-कभी, क्योंकि जो रिस्की प्लेयर हमने लिए है वो अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते तो हमें ग्रैंड लीग जिता सकते हैं, हमारे दुर्ग का इक्का साबित हो सकता है। लेकिन स्मॉल लीग में ऐसा नहीं है दोस्तों, जो रिस्की प्लेयर है वो हमें नहीं लेने होते हैं, अवॉइड करने होते हैं, क्योंकि स्मॉल लीग में काफ़ी मतलब चांसेस रहते हैं कि अच्छे प्लेयर ही ले और आ, मतलब सामने वाली टीम को टक्कर दे। तो इसीलिए कह रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वे, वेस्ट मत कीजिएगा। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए, आपको लगता है कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है, तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। आई I hope आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आप, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे और साथ ही साथ आप अच्छी खासी अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं ये बातें, और मैच के बारे में भी कुछ अपडेट रहती है तो वो भी बातें मैं आपको टेलीग्राम के जरिए बता सकूँ, इसीलिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना थोड़ा ज़रूरी है दोस्तों। तो I hope आप टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन करेंगे, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय, टेक केयर।